अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी suji ka halwa की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं एकदम दानेदार और रसीला, जिसको आप बना सकते हैं कोई भी फेस्टिवल हो या फिर कोई भी सीज़न हो, कभी भी बना सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाया। तो हमने रख ली है एक कढ़ाई, इसमें ऐड करेंगे हाफ कप प्योर घी। तो देखिए यहाँ पर मैं मेजरिंग बताऊंगी परफेक्ट मेजरमेंट से आप कैसे परफेक्ट halwa बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पर कप का मेजरमेंट बता रही हूँ। अगर आपके पास कटोरी है, मतलब कप नहीं है, तो आप कोई भी कटोरी ले लीजिए, उससे मेज़र कर लीजिए। तो हाफ कप हमने घी ऐड कर दिया, एक कप सूजी ली है। अब टू टेबल स्पून हमने पिस्ता लिया है, टू टेबल स्पून किशमिश, टू टेबल स्पून काजू, टू टेबल स्पून बादाम, जिसको हमने कट कर लिया है, बादाम, पिस्ता और काजू को। अब ड्राई फ्रूट्स, घी गर्म हो गया तो उसमें ऐड कर देंगे और इनको हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लीजिए, हल्का सा जब कलर आ जाए ना तब निकाल लेंगे, क्योंकि जब हम इस तरह से फ्राई कर कर डालेंगे ना halwa में तो बड़ा ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब ये फ्राई हो चुके हैं तो इसी घी में हम सूजी ऐड कर देंगे। तो एक कप हमने सूजी ली है। आप घी और सूजी को बराबर बराबर क्वांटिटी में भी ले सकते हैं, बट मैंने आधा कप घी लिया था, एक कप सूजी लिया। अब सूजी को यहाँ पर भूनेंगे तो फ्लेम को लो टू मीडियम कर लीजिए और सूजी को भूनते जाइए। अब एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालेंगे जिससे कि आपका halwa एकदम टेस्टी बनेगा, वो है ये बेसन। तो वन टेबल स्पून हमने इसमें बेसन ऐड कर दिया और चार हरी इलायची इस तरह से क्रश कर कर डाल दी, हल्की सी कूट कर। आप चाहे इसकी जगह पाउडर भी डाल सकते हैं। अब सूजी को हमें भून लेना है, अच्छे से खुशबू आने तक भूनिएगा लो टू मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए एकदम हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा, एकदम अच्छी खुशबू आने लगे ना, इतना भूनना है। तो सूजी हमारे यहाँ पर भून चुकी है। तो सेम कप से जिससे हमने सूजी नापी थी ना, उसी कप से हम तीन कप नाप कर पानी डालेंगे। तो अगर आप कटोरी से मेजर कर रहे हैं तो कोई भी कटोरी लेकर एक एक, एक कटोरी सूजी और तीन कटोरी पानी ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने कप से नापा है तो इसी से पानी डालूंगी नाप कर। तीन गुना हमने पानी डाला है, एक गुना हमारी सूजी थी। और ये परफेक्ट halwa का मेज़रमेंट है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपका halwa एकदम परफेक्ट बनेगा। अच्छे से मिक्स कर लिया। अब यहाँ पर टू से थ्री टेबल स्पून गुनगुने दूध के साथ थोड़ा सा सेफ्रॉन हमने भिगो कर रख दिया था, बट हल्के से कलर के लिए, कलर अच्छा आए तो वो ऐड कर दिया। आपके पास नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, इसकी जगह सेफ्रॉन कलर डाल लीजिए, वरना आप वो भी स्किप करते हैं तो कोई बात नहीं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। अब इसको कवर कर दिया था हमने पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर। और देखिए सूजी यहाँ पर फूल गई है इस तरह से। तो इस तरह से जब हम पानी के साथ सूजी को पहले पकाएंगे ना तो suji ka halwa एकदम थिक सा हो जाता है ना, शाम शाम तक रखा रहता है तो वैसा नहीं होगा, ऐसे ही बना रहेगा एकदम सॉफ्ट। तो देखिए सारा अब्जॉर्ब कर लिया है पानी सूजी ने। उसके बाद इसमें हमने एक कप चीनी ऐड की है। अगर आप थोड़ा मीठा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो डेढ़ कप चीनी ऐड कर लीजिएगा। अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। देखिए चीनी एकदम घुल गई है इस तरह से। अब इसमें ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई कर कर रखे हुए थे ना, वो ऐड कर देंगे। थोड़े से हमने बचा कर रखे हुए हैं, ऊपर से गार्निशिंग करेंगे उसकी। अब अच्छे से इसको मिक्स करेंगे।
और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइए। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से इसको मिक्स कर लिया, कवर कर देंगे तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर। उसके बाद यहाँ पर खोल कर देखेंगे तो देखिए सूजी का जो halwa है उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आ गया है, कलर भी एकदम अच्छा आ गया है। ये देख सकते हैं एकदम दानेदार सा ये halwa बनकर तैयार हुआ है। ऐसा नहीं है कि जैसे हम बनाते हैं कभी halwa ऐसा हो जाता है कड़क या फिर बहुत पतला, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एकदम परफेक्ट halwa बनकर तैयार हुआ है। तो आप इस तरह से ट्राई कीजिए, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगा। और यहाँ पर आप सर्व कर लेते हैं, halwa हमारा एकदम रेडी है। फ्लेम को हमने बंद कर दिया। ये देखिए इस तरह से बनाइए परफेक्ट halwa, जिसको भी आप खिलाएंगे आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो बस थोड़ा सा गार्निश करेंगे ड्राई फ्रूट से जो हमने बचा कर रखे हुए थे। और ये लीजिए हमारा परफेक्ट दानेदार suji ka halwa बनकर तैयार हुआ। तो आप भी ट्राई कीजिए और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।